हेलो विद्यार्थियों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल EDUCATION HIGHWAY पे स्वागत है। आज हम लोग बचा हुआ अंश TORCH BEARERS का पढ़ने जा रहे हैं, जो फर्स्ट पार्ट का बचा हुआ अंश है, जिसमें एक व्यापारी अपने दो पुत्रों का बुद्धि परीक्षण करता है। उन्हें एक एक रुपये दे करके उनकी योग्यता का परीक्षण करता है और जो बच्चा सबसे योग्य साबित होता है उसको अपने जीवन की पूरी कमाई वो हैंड ओवर कर देता है। उसी पार्ट का बचा हुआ लास्ट टू थ्री पैराग्राफ्स है जो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शिक्षाप्रद है, जिसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे, पढ़ेंगे। आइए पढ़ते हैं, लेसन को पढ़ते हैं। लेखक यहाँ पे कहना चाहता है कि ये संसार हमारा घर है। हम लोग अपने घर को क्या, अपने पूरे देश को अपना घर मान लें, ये संसार ही हमारा समझ लीजिए घर है। और इस संसार में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को कुछ योग्यताएँ दी गई हैं जिनकी तुलना उसने पैसे से की। ठीक है, जैसे आइए देखते हैं कहानी को आगे बढ़ाते हुए। Now we are live in a big house, हम लोग एक बड़े घर में रह रहे हैं। लेखक कहता है which we call native country, our native country, जिसको हम लोग अपना देश कहते हैं, उसमें हम रह रहे हैं। We have each of us been given some one rupee, some two rupee, some three rupee and some four rupees. हम में से प्रत्येक को किसी को एक रुपये, किसी को दो, तीन, चार ऐसे दिया गया है। फिर लेखक बताता है कि इनको आप रुपये मान के यहाँ पर ना समझिए। रुपये जो कह रहा है वो क्या है, these rupees are not rupees, ये रुपये रुपये नहीं हैं, बल्कि क्या है, with which we can buy things, जिससे हम वस्तुएँ खरीदते हैं वो रुपये नहीं हैं। तो क्या है, कौन सा रुपया हम सबको दिया गया है, but they are different powers, ये अलग-अलग योग्यताएँ हैं। जैसे स्कूल में बहुत सारे विद्यार्थी हैं, बहुत सारे लोग इस संसार में हैं, सबको अलग-अलग पावर्स दी गई है। कोई मैथ में तेज है तो कोई इंग्लिश में तेज है तो कोई किसी खेलने में तेज है, डिफरेंट पावर दी गई है। Each of us has power of body, हम में से प्रत्येक के पास बौद्धिक, अ, शारीरिक शक्ति है, पावर ऑफ माइंड बौद्धिक शक्ति है, और पावर ऑफ करेक्टर, करेक्टर शक्ति है। पावर ऑफ बॉडी से हम अपने शारीरिक शक्ति से कुछ अच्छा करें जो उस व्यापारी के सेकंड पुत्र की तरह एक उदाहरण बने, जिसने मोमबत्तियाँ ला करके अपने घर में उजाला कर दिया। पावर ऑफ माइंड से भी हम ऐसा करें जिससे हमारे इस देश रूपी घर में उजाला फैले। पावर ऑफ करेक्टर से भी हम ऐसा कुछ करें जिससे हमारे इस देश में अच्छे चरित्रवान व्यक्तियों का निर्माण हो। ऐसा हमें उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए। इस संसार में अलग-अलग योग्यताएं हैं। योग्यताओं का लेखक कहता है कि सही उपयोग करना चाहिए, जैसे व्यापारी के दूसरे बेटे ने किया। पहले बेटे ने तो सही उपयोग नहीं किया, क्योंकि वो तो गया भूसा खरीद लाया एक रुपये से, ठीक है, जबकि उसके पास कोई गाय बैल थोड़ी थे जो खिलाना था। आइए देखते हैं। <clears throat> ईच ऑफ अस हैज स्ट्रेंथ, हम में से प्रत्येक के पास ताकत है, टाइम है, इंटेलिजेंस है। हम में से प्रत्येक के पास शक्ति है, समय रूपी शक्ति है, बौद्धिकता रूपी शक्ति है, व्हिच वी कैन यूज्ड, जिसका हम उपयोग कर सकते हैं, जिसका उपयोग किया जा सकता है। एज वी लीव स्कूल, जब हम स्कूल को छोड़ते हैं तो क्या होता है, go out into the world, और संसार में प्रवेश करते हैं। जैसे अभी आपकी शिक्षा चल रही है, आप विद्यार्थी हैं कक्षा दस के, और बड़े होंगे, गृहस्थ जीवन में प्रवेश करेंगे अपनी शिक्षा के उपरांत, तो we are tested as how we are going to use this talent. तब हमारे योग्यता का वहाँ पर टेस्ट होगा। जब हम संसार में प्रवेश करेंगे तो हमारी योग्यता का वहाँ टेस्ट होगा, एग्जाम होगा। व्हिच वी पॉजेस, जो योग्यता हम लेकर के संसार में प्रवेश करते हैं। Are we going to use to buy useless है, हमारा क्या परीक्षण हो गया, क्या हम अनुपयोगी यूजलेस भूसा खरीदने जा रहे हैं। जैसे कोई व्यक्ति पढ़ करके बड़ा बुद्धिमान होकर के संसार में प्रवेश करता है, अब वो उस बुद्धिक बौद्धिक क्षमता से चोरी भी तो कर सकता है, चोर भी बन सकता है, पुलिस भी बन सकता है, ठीक है, बेईमान भी बन सकता है, ईमानदार भी बन सकता है। तो लेखक यही कहता है कि क्या आप अपनी योग्यता से उस व्यापारी के पहले बच्चे की तरह गंदा काम करने जा रहे हैं, भूसा खरीदने जा रहे हैं। आर और we going to use them to spread light, या हम उस योग्यता का प्रकाश फैलाने में उपयोग करने जा रहे हैं। प्रकाश फैलाने का मतलब प्रकाशित करने जा रहे हैं, अच्छा काम करने जा रहे हैं। किसमें प्रकाश फैलाने? थ्रो आउट our house, अपने पूरे कंट्री में। कहने का मतलब जैसे उस व्यापारी के बेटे ने अपनी योग्यता से कैंडल खरीदा, बौद्धिक योग्यता से एक रुपए में, और अपने घर को प्रकाशित कर दिया। तो लेखक कहता है कि ये संसार अपना घर है, हम जहाँ रहते हैं, जिस जगह रहते हैं, जिस कॉलोनी में रहते हैं, जिस गांव में रहते हैं, वो अपना घर मान के चले पूरे संसार को, पूरे उस परिवेश को। तो उसमें हम अपनी बौद्धिक, शारीरिक, चारित्रिक योग्यता से कुछ ऐसा करें जिससे सबको लाभ हो। ठीक है, आगे देखते हैं। That is our country. फिर देखते हैं if we are going to be good citizen, यदि हम एक अच्छे नागरिक बनने जा रहे हैं, if we are going to be good citizen then we shall use, तो हमें उपयोग करना चाहिए क्या, power, our powers and abilities to try to spread light into all parts of our country. अगर हम एक अच्छे नागरिक बन रहे हैं तो हमें अपने बौद्धिक शक्ति का, चारित्रिक शक्ति का, पावर ऑफ बॉडी का ऐसे उपयोग करना चाहिए कि हमारे पूरे देश में उसका उजाला हो, उसकी उपयोगिता हो। कहने का मतलब वो उपयोगी हो। Our power of body should be useful for our country, our power of mind should be useful for our country, our power of character should be useful for our country, not bad use. ठीक है, आए देखते हैं अपने कंट्री में। And sorry that is we shall spend our self in the service of our country, और इससे हम देश की सेवा ही करते हैं। कोई नागरिक अगर एक अच्छा नागरिक है तो वो देश की सर्वोत्तम सेवा है, वो देश की सबसे अच्छी सेवा है। नो कंट्री कैन प्रोग्रेस, कोई भी देश प्रोग्रेस नहीं कर सकता। So that if we love our country and want to serve it, we shall try to become good citizen. अगर हमें अपने देश से, अपने घर से, अपने देश रूपी घर से प्यार है तो हमें सबसे पहले क्या बनना है, गुड सिटीजन। एक गुड सिटीजन राष्ट्र की, की सर्वोत्तम संपत्ति होती है। कोई देश सोना चांदी हीरा मोती या प्रॉस्पेरिटी से अमीर नहीं होता है अगर उसके नागरिक अच्छे हों। अगर हमारे देश में अब्दुल कलाम जैसे लाखों लोग हो जाएं, ठीक है, तो कितना अच्छा होगा। एक अच्छे व्यक्ति की तरह अगर लाखों लोग हो जाएं तो कितना अच्छा होगा। तो एक अच्छा नागरिक बनना देश की सर्वोत्तम सेवा है। अगला, we while we are at school, जब हम स्कूल में होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, that is this is what we should be doing. तो हमें ध्यान देना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए। We should be training our self in citizenship. क्या हम एक अच्छे नागरिक बनने की ट्रेनिंग ले रहे हैं? क्या एक अच्छा आचरण हम स्कूल में सीख रहे हैं जो देश के, समाज के, परिवार के काम आए? इस पर हमारा ध्यान होना चाहिए। And cultivating the characteristics of good citizen, और ये भी ध्यान देना चाहिए कि एक गुड सिटीजन के गुणों को हम कल्टीवेट कर रहे हैं, विकसित कर रहे हैं अपने अंदर कि नहीं। ये हमारा दायित्व है, ये हमारा कर्तव्य है। It is our duty to be a good citizen for our family, for our life, for our country, for our coming generation. It is our duty and not only duty, responsibility of all institutions those provide education to the students all over the country. आगे देखते हैं, if we do this then we leave school. अगर हम ऐसा करते हैं, अर्थात अगर हम अच्छे नागरिक बनते हैं और फिर हम अपना स्कूल छोड़ते हैं, एंड होम, अपना घर छोड़ते हैं, and go out into different part of our country, फिर अपने देश के विभिन्न हिस्सों में कहीं पर भी जाते हैं, we shall be able to fill it, तो हम सक्षम होंगे, योग्य होंगे कि उसको हम प्रकाशमान करें, लाइट करें। Fill it with the light of good citizenship. किससे प्रकाशित करें? एक अच्छे नागरिक के प्रकाश से प्रकाशित करें। ये हमेशा चलना चाहिए। बहुत ही अच्छा है। कहने का मतलब डब्ल्यू एम रायबर्न जी ये कहते हैं कि अगर आप एक अच्छे नागरिक हैं तो आप कहीं पर भी हैं, आपका देश उससे प्रकाश प्राप्त करता है, प्रेरणा प्राप्त करता है। आपका देश, आपका समाज जिसके चारों तरफ आप रहते हैं, कुछ ना कुछ उनको सीख दे के आते हैं। तो देश की अगर आपको सर्वोत्तम सेवा करनी है तो अपना सुधार करिए। आप बौद्धिक क्षमता अर्न करिए, फिजिकल क्षमता अर्न करिए, करेक्टरिस्टिक्स क्षमता अर्न करिए। आपका चारित्रिक गुण अच्छा हो, आपका बौद्धिक गुण अच्छा हो, आप शरीर से बलिष्ठ हों, तो आप देश के सेवक ही हैं, ऐसा माना जाता है। Thanks student. ये इस लेसन का पार्ट वन कंप्लीट हुआ, जिसको मैंने दो क्लास में आपको पढ़ाया। इसी लेसन का पार्ट, अगला पार्ट टू है, जिसमें लेखक ने एक ओलंपिक खेल का उदाहरण और गुरु नानक मर्दाना उनके शिष्य का उदाहरण देकर के पढ़ाया है। उसको भी हम आपको अगली क्लास में देंगे। आप पढ़ें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट बहुत ज़रूरी है। आप लोगों के कमेंट नहीं आते हैं, कमेंट आना चाहिए। Thanks.